नीम का पानी रवायती तौर पर चकरा बरसगीर में नीम का पानी रवायती तौर पर चिकन पॉक्स और फफूंद खसरा जैसे बरसगीर में जिसमें बरसगीर में नीम का पानी रवायती तौर पर चिकन पॉक्स और खसरा जैसे इन्फेक्शन के इलाज के लिए इस्तेमाल होता रहा है। बरसगीर में हाँ। बरसगीर में नीम का पानी रवायती तौर पर खसरा और चिकन पॉक्स जैसे इन्फेक्शन के इलाज के लिए इस्तेमाल होता रहा है। आज हम यहाँ नीम के बारे में वीडियो बना रहे हैं। वैदिक ज़माने से लोग शफायाबी मदद के लिए इस देसी दरख्त का रुख करते थे। संस्कृत में तमाम बीमारियों के इलाज करने वाले के तौर पर जाना जाता था। नीम दर्दों, बुखारों, दस इन्फेक्शंस और बेशुमार शिकायत की हतमी इलाज है। हतमी इलाज है। एशिया और अफ्रीका दोनों मुल्कों में अमीर अमीर कमे कमे एशिया और अफ्रीका दोनों ममालिक में लाखों लोग नीम की टहनियों से अपने दांत साफ़ करते हैं। दांतों के डॉक्टर इस कदीमी अमल की तौसीक करते हैं, जो इसे मसूड़ों के सोजिश और पेरोडोनल बीमारी के रोकने में सबसे ज़्यादा मौसर समझते हैं। इन्फेक्शंस और बेशुमार दूसरे इन्फेक्शंस का एशिया और अफ्रीका दोनों ममालिक में लाखों लोग नीम की टहनियों से अपने दांत साफ़ करते हैं। दांतों के डॉक्टर इस कदीमी अमल की तौसीक करते हैं, जो इसे मसूड़ों की सोजिश और पेरोडोनल बीमारी को रोकने में सबसे ज़्यादा मौसर समझते हैं। नीम एंटीवायरल और जसम कश और फफूंद कश है। बरसगीर में नीम का पानी रवायती तौर पर चकरा बरसगीर में नीम का पानी रवायत रवायती तौर पर खसरा और फफूंद कश। दांतों के डॉक्टर इस कदीमी अमल की तौसीक करते हैं, जो इसे मसूड़ों की सोजिश और पेरोडोनल बीमारी को रोकने में सबसे मौसर समझते हैं। नीम एंटीवायरल जरासीम कश और फफूंद कश है। बरसमीर बरसगीर में बरसगीर में संस्कृत में तमाम बीमारियों के इलाज करने वाले के तौर पर जाना जाता था।
वैदिक ज़माने से लोग शफायाबी में मदद के लिए इस देसी दरख्त का रुख करते थे। संस्कृत में तमाम बीमारियों के इलाज करने वाले के तौर पर जाना जाता था। नीम दर्दों, बुखारों, दस इन्फेक्शंस और बेशुमार दीगर दीगर और दीगर शिकायत का हतमी इलाज है। था मेरा उस्ताद ये भी। एशिया और अफ्रीका दोनों ममालिक में लाखों लोग नीम की टहनियों से अपने दांत साफ़ करते हैं। दांतों के डॉक्टर इस कदीमी अमल की तौसीफ़ करते हैं, जो इसे मसूड़ों की सोजिश और पेरोडोनल बीमारी को रोकने में सबसे ज़्यादा मुअस्सर समझते हैं। नीम एंटीवायरल और जरासीम कश और फफूंद कश है। बरसगीर में नीम का पानी बरसगीर में नीम का पानी रवायती तौर पर चिकन पॉक्स और खसरा जैसे इन्फेक्शन के लिए इस्तेमाल होता रहा है। एंटीवायरल जरासीम कश और फफूंद कश है। बरसगीर में नीम का पानी रवायती तौर पर चिकन पॉक्स और फफूंद खसरा जैसे। तो हम यहाँ पे आए हैं आज वीडियो बनाने के लिए। तो आज हम पौधों के बारे में बात करेंगे। दुनिया में तकरीबन चार लाख अकसाम के पौधे पाए जाते हैं, जिन्हें नबातात के माहिरीन मुख्तलिफ़ अकसाम में तब्दील करते हैं। तब्दील करते हैं? आज हम यहाँ पे वीडियो के शूटिंग के लिए आए हैं, जो नीम के बारे में है। नीम हमारे सामने है, इधर से देखो, ये हमारे पीछे है। कहाँ पे? हाँ ये वाला जो दरख्त है ना बड़ा, ये नीम है। इसके बारे में हमने वीडियो बनाना है आज, लेकिन कंप्लीट नहीं कर सके। और फिर हम दोबारा हम यहाँ आएंगे, अगले संडे को इंशाल्लाह बनाएंगे इसको पूरा। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।